पेरिस ओलंपिक से विनेश फोगाट डिस्क्वालीफाई हो गई हैं। देश में गम भी है, गुस्सा भी है, परेशानी भी लोगों के चेहरे पर झलक रही है और ये वो तमाम पहलवान हैं जो भविष्य का सपना देख रहे हैं। इनका भी सपना है ओलंपिक में जाना है, ओलंपिक जीत के लाना है। अब सबके हाथ निराशा हाथ लगी है। क्या इसको लेकर ये सोचते हैं? एक एक करके इन लोगों से बातचीत करने की कोशिश करूंगा। सर, आपसे नाम जानना चाहूंगा आपका।
मेरा नाम कुलविंदर सिंह है।
अच्छा, आप कोच हैं यहाँ पर।
जी जी।
कोच साहब, मुझे ये बताइए कि क्या किसकी कमी मान रहे हैं, मतलब गोल्ड हाथ से आता आता चूक गए?
देखिए, ये सब जो कमी है ये सब सपोर्टिंग स्टाफ की जो वहाँ साथ में है, कम से कम उन्हें पहले चेक कर लेना चाहिए था।
हम्म।
तो मेन तो उन्हीं की ही गलती है स्टाफ की, और इसी के उनकी छोटी सी गलती के कारण एक हमारे देश का और बच्चों के भविष्य, जो बच्चे देख रहे हैं उस भविष्य को, एक गोल्ड हमारे हाथ से चला गया।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, भरोसा था पूरा गोल्ड मिलेगा।
पूरा गोल्ड मिलता, 110% श्योर था इस बार, जिस हिसाब से वो लड़ रही थी पूरा अनुभव के साथ, तो इस बार गोल्ड आता ही आता।
हाँ। हम्म। अच्छा, गोल्ड आते ही आता, लेकिन कहीं ना कहीं एक सपना तो टूट ही गया।
जी। जी जी जी।
हम्म।
सपना देखो थोड़ा मायूसी तो है ही सब बच्चों के चेहरों पे भी और सब पर।
हम्म। हम्म, अच्छा, सब लोग टीवी स्क्रीन से चिपके हुए थे कि बस अब गोल्ड आ जाएगा।
जी जी बिल्कुल, रात पूरा मैच देखे हैं, बिल्कुल एक एक मैच सब ऐसे ऐसे।
हम्म। हम्म।
तो
क्या आपको क्या लग रहा है, किसकी कमी लग रही है?
ये पूरी स्टाफ की कमी है और जिस हिसाब से विनेश जी ने पहली कुश्ती लड़ी जापान से, बहुत बहुत अच्छी कुश्ती लड़ी उन्होंने।
नहीं खड़े रहे।
अब पहली से लगाए दूसरी सेमीफाइनल कुश्ती जो थी क्यूबा वाले से, उन्होंने सिक्स जीरो से जो कुश्ती जीती, मुझे बहुत अच्छी कुश्ती लगी।
हम्म। हम्म।
और मुझे पूरा विश्वास था हंड्रेड परसेंट कि वह जो विनेश जी का गोल्ड हंड्रेड परसेंट इस बार पड़ना था, क्योंकि जिस हिसाब से वह थी, हर चीज़ उनका अपने हिसाब से चल रहा था। ये पूरी स्टाफ की कमी है, उन्होंने बहुत बड़ी गलती की है इसके लिए, और इससे हमें, हम लोग को बहुत दुखी हुआ इस, इस वजह से हम लोग बहुत दुखी हैं।
हम्म। क्या, क्या कमी लगती है वैसे?
स्टाफ की कमी, उनको पहले से ये सब चीज़ करना चाहिए, उनके खान पीन पे हर चीज़ पे ध्यान देना चाहिए, वो क्या ले रही हैं, क्या खा रही हैं, क्या पी रही हैं, हर चीज़ में उनको देखना चाहिए था। स्टाफ को उनके पीछे लगना चाहिए था, उनका वेट है उसे लॉस कराना चाहिए था, उनको पहले ही हर चीज़ अपना देखना चाहिए था। हम्म।
हम्म, तो ये कमी रह गई, एक चूक हो गई बड़ी।
जी, बहुत बड़ी चूक है ये हमारे लिए नहीं, ये इसके लिए हम लोग को अब चार साल फिर वेट करना पड़ेगा गोल्ड के लिए। लेकिन हमको पूरी उम्मीद थी कि इस बार भारत को एक गोल्ड मिलेगा, भी रेसलिंग से मिलेगा।
हम्म। रेसलिंग से मिलेगा। अच्छा, ये बताइए, अगर आपका वेट आपको कम करने या बढ़ाने के लिए आप लोग क्या करते हैं?
हम लोग पहले से अपना जानते थे कि मुझे इतना वेट कम करना, तो फिर कोचेस हैं पीछे लग जाते हैं कि आपको इतना वेट कम करना है, आपको ये चीज़ खाना है, ये चीज़ पीना है। आपको
क्या क्या करते हैं वो भी बताइए थोड़ा सा।
रनिंग करते हैं, स्वेटर पहन के वार्म अप करते हैं, फिर अपना जो हल्का फुल्का वे-, वे-, जो खाना पीना रहता है वह सिर्फ खाते पीते हैं, ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, अपना पानी वानी ज़्यादा लेते हैं, लिक्विड चीज़ ज़्यादा लेते हैं, उसे जितना पसीना निकलेंगे उतना ही वेट लॉस होंगे।
अच्छा, लिक्विड चीज़ ज़्यादा लेते हैं।
इस चीज़ का पूरा ध्यान देना चाहिए।
हम्म, इसका ध्यान देना चाहिए। आपको क्या लग रहा है, जैसे अगर आपसे जानना चाहूँ ये?
क्या चीज़ बहुत बुरा लग रहा है मान लीजिए।
हाँ।
अब ओलंपिक में उसका गोल्ड की उम्मीद बहुत ज़्यादा थी,
हम्म। हम्म। हम्म।
गोल्ड ही आया होता।
कमी किसकी लग रही है?
स्टाफ की कमी है, पहले से चेक करना चाहिए था सब।
हम्म।
अच्छा, ये बड़ी चूक स्टाफ की हो गई एक तरह की।
बहुत बढ़िया, मान लीजिए आज गोल्ड आया होता एक ओलंपिक में कुश्ती से आया होता।
हम्म। अच्छा, आप वैसे क्या अगर वेट बढ़ाना तो क्या डाइट लेते हैं आप लोग?
वेट बढ़ाना रहता है तो मान लीजिए डाइट उइट अच्छी लेते हैं, उसके बाद फिर फैट वाली चीज़ ज़्यादा लेते हैं, केले ज़्यादा खाते हैं, फैट वाली चीज़ जो रहती है वो ज़्यादा खाते हैं।
हम्म। उनको ज़्यादा खाते हैं। अच्छा, इन लोगों ने तो बता दिया कि भाई जो साथ में सपोर्टिंग स्टाफ गया था उसकी कमी रही, निराशा तो सबके मन में है।
सबके मन में है।
हाँ, क्या कमी लगती है?
स्टाफ की कमी।
अच्छा, हाँ हाँ, क्या होना चाहिए था वैसे?
उसे उसे होना चाहिए सो गोल्ड आना चाहिए था एक।
हम्म। अच्छा, गोल्ड आना चाहिए था। कुछ और भी हैं खिलाड़ी, उनसे भी। आप भी सपना देख रहे होंगे कि एक दिन ओलंपिक में जाना है, खेलना है।
जी बिल्कुल।
हम्म, कहाँ से हैं आप?
जी हैं सिंह गाज़ियाबाद से।
अच्छा, गाजियाबाद से हैं। अच्छा, Meerut के कैलाश प्रकाश स्पोर्ट्स स्टेडियम में आते हैं।
जी सर।
क्या लग रहा है जब टीवी स्क्रीन पर देखा कि डिस्क्वालीफाई हो गई हैं?
जी हमें बहुत दुख हुआ कि एक आशा थी कि इस बार गोल्ड आ जाएगा लेकिन
हम्म। कोच साहब आ जाना, कोच साहब आप, हाँ बोलते रहो।
लेकिन हमें फिर निराशा निराशा प्राप्त हुई।
हम्म हम्म। अच्छा, कमी किसकी लगी आपको?
इसलिए
क्या लगा? आप एक पहलवान हैं, ज़्यादा चीज़ें जानते हैं।
जी वो ये सब सब सबको पता है कि जो स्टाफ की कमी है सही से पहले ध्यान नहीं दिया खाने पीने पे डाइट वगैरह पे सही से ध्यान नहीं दिया गया।
हम्म हम्म। अच्छा, डाइट कंट्रोल होनी चाहिए।
जी सर।
अच्छा, आपको भी यही लग रहा है?
जी यही है मतलब जो है गोल्ड की अब के पूरी उम्मीद थी कि अब के इंडिया के लिए गोल्ड आएगा, भारत के लिए फिर से गोल्ड की प्राप्ति होगी रेसलिंग के द्वारा, यही थी।
हाँ। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, यही था। अच्छा कोच साहब, मुझे एक चीज़ बताइए आप। देखिए, तमाम लोग कह रहे हैं कि भाई अगर वेट बढ़ाना होता है तो जैसे केले हैं और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, थोड़ा आपसे समझना चाहूँगा अगर वेट कम करने का क्या तरीका होता है?
वेट कम करने का ये तरीका एक तो थोड़ा जैसे डाइट में कैलोरी कम लें और रनिंग विंग चीटर वगैरह यूज़ करके रनिंग करें, मैट पे टेक्निक वगैरह विंग चीटर पहन के ही करें, तो उससे जो है वेट लॉस हो जाता है।
हम्म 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 हम्म। एक दिन में कितना वेट कर सकते हैं लॉस?
अब ये तो डिपेंड करता है रेसलर पे, कोई ज़्यादा भी कर लेता है, कोई कम कर पाता है।
हम्म हम्म हम्म
ये तो एक अपनी प्रैक्टिस के ऊपर निर्भर करता है कि कौन कितनी करेगा, जो जितनी करेगा उतना घट जाएगा।
हम्म। लेकिन आपको नज़र जो है सपोर्टिंग स्टाफ की नज़र आ रही है, कमी जो आ रही है।
जी जी बिल्कुल, देखिए इसमें तो साफ दिखाई दे रहा है कि मेन और उन्हीं की ही कमी है, नहीं तो पहले भी चेक कर सकते थे वो, पहले चेक कर लेते पता लग जाता तो वो घटा लेती लड़की, और उसने अपने हिसाब से घटाया, लेकिन लास्ट टाइम पे जब हुआ तो फिर टाइम निकल गया।
हम्म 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 हम्म। सिर्फ सौ ग्राम वजन।
सौ ग्राम वजन, मात्र सौ ग्राम, तो एक घंटे का मुश्किल से घटाना आराम से घटा सकती थी।
अच्छा अच्छा, अगर आप मतलब आपके यहाँ हो या खिलाड़ियों अगर सौ ग्राम वजन घटाना तो एक घंटा मतलब मान लीजिए।
बिल्कुल, मतलब हाँ, जब जैसे पूरा वजन घट गया है तो सौ ग्राम है तो एक घंटा थोड़ा हल्का हल्का करा के घटा सकते हैं, ये नहीं कि एकदम ही लोड दे गए, नहीं तो आध घंटा भी है, आराम से धीरे धीरे घटाना, एक घंटे में आराम से प्यार से किया।
हम्म। एक घंटे में कम किया जा सकता है। आपको लगता है एक घंटे में कम किया जा सकता है सौ ग्राम वजन?
जी हंड्रेड हंड्रेड परसेंट कम हो जाएंगे एक घंटे में वजन।
हम्म। आप होते तो कैसे घटाते?
कोच साहब जैसे कराते वैसे घटाना पड़ता हम लोग को, उनके हिसाब से वो जैसे बोलते वैसे करते हम लोग और अपने आप वजन का लॉस हो जाता।
हम्म हम्म।
हम लोग को एक्चुअली मुझे बहुत बुरा लगा विनेश जी का कि उनको टाइम नहीं मिला वज़न लॉस करने के लिए।
हम्म।
उनको बाद में ये चीज़ पता चली कि कैसे घटा हम लोग को, हम मुझे वज़न घटाना है। उनके स्टाफ ने उनके बाद में बताया।
हम्म।
ये चीज़ बहुत बुरा लगा।
अच्छा, स्टाफ ने जो देरी से बताया।
हाँ।
स्टाफ, अच्छा कोच साहब अगर आप होते कैसे कम कराते 100 ग्राम वजन जो आप कह रहे हैं कि एक घंटे में?
देखिए उसमें उसके लिए तो यही है कि विंग चीटर पहना के थोड़ा रोल वगैरह करा देते मैट पे और थोड़ा उन्हें कवर करके थोड़ा सा ढक देते तो नॉर्मली सौ ग्राम आराम से आ जाता है।
हम्म। हम्म।
सौ ग्राम इतनी बड़ी बात नहीं है।
अच्छा, 100 ग्राम इतनी बड़ी बात नहीं है।
हम्म।
सैकड़ों खिलाड़ी हैं, उनको आप प्रैक्टिस कराते हैं, तो मतलब ये है अगर घटाना तो 100 ग्राम आसानी से घटा सकते हैं।
बिल्कुल आसानी से घटा सकते हैं भाई। उन्हें तो वैसे भी देखो इतने बड़े वो मंच पर खेल रहे हैं, खुद प्लेयर को इतना अनुभव हो जाता है, लेकिन बस ये है कि एक बार अगर वो चेक हो जाए तो प्लेयर अपने आप कर सकता है, ये चीज़ें अपने आप भी कर लेगा, मतलब स्टाफ की भी इतनी वो नहीं पड़ती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जब मौका ही लास्ट टाइम पे मिलता है तो फिर कठिन है। अब कोई एकदम ही कहे कि आपके पास दस मिनट हैं तो उसमें नहीं घटा पाए।
हम्म। उसमें नहीं, एक टेंशन और एक प्रेशर क्रिएट हो जाता है
हाँ बिल्कुल, मैन मैन मेंटली तो एकदम आएगा ही आएगा प्रेशर।
मेंटली। हाँ, तो देखिए तमाम ये वो पहलवान हैं जो Meerut के कैलाश प्रकाश स्पोर्ट्स स्टेडियम में आकर प्रैक्टिस करते हैं, बड़े-बड़े सपने देख रहे हैं, लेकिन विनेश फोगाट के साथ जो हुआ उसको लेकर बेहद निराश हैं, परेशान भी हैं और सबके चेहरे आप देख सकते हैं किस तरीके से निराशा झलक रही है। और इस बात को सीधा कह रहे हैं कि जो सपोर्टिंग स्टाफ है उसकी कहीं ना कहीं बड़ी कमी थी। जो 100 ग्राम वजन है वो इतना बड़ा टास्क नहीं है, करीब एक घंटे की मेहनत करने के बाद भी आसानी से इस वजन को घटाया जा सकता था, लेकिन जब वजन किया गया तब तक बहुत देर हो चुकी थी। और इसके लिए कह रहे हैं कि एक सपना टूट गया है, सपोर्टिंग स्टाफ की बड़ी चूक है, बड़ी लापरवाही है, उन्हें इस बात पर ध्यान देना चाहिए था कि वजन किस चीज़ से बढ़ेगा और कैसे घटेगा।